The most popular star couple Aishwarya Sharma और Neil Bhatt की होगी बहुत जल्द bigg boss 17 में एंट्री। आइए जानते हैं आखिरकार इस गुड न्यूज़ के बारे में Aishwarya शर्मा ने क्या कुछ कहा है। गाइस, हाल ही में आपको बता दूं कि Aishwarya शर्मा खतरों के खिलाड़ी सीजन 13 की सक्सेसफुल शूटिंग के बाद इंडिया वापसी कर चुकी है और अब Aishwarya का नाम हर इसी रियलिटी शोज के साथ जोड़ा जा रहा है, जिनमें से एक है bigg boss season 17। ऐसे में Aishwarya से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो bigg boss season 17 में आए नजर, because हमने देखा कि गुम है किसी के प्यार में के जरिए कहीं ना कहीं पाखी के किरदार में उनकी नेगेटिव इमेज भी बन गई थी और ये Aishwarya के पास बहुत ही अच्छा मौका होगा बिग बॉस के जरिए अपने इमेज को क्लियर आउट करने का। ऐसे में Aishwarya से जब पूछा गया कि क्या वो bigg boss 17 का हिस्सा बनेंगी, जिस पर Aishwarya ने कहा कि मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मेरा नाम हर एक शो के साथ जोड़ा जा रहा है। इनफैक्ट अब तक बिग बॉस मेकर्स की तरफ से मुझे कोई अप्रोचेस नहीं आए हैं, लेकिन अगर आते हैं तो फिलहाल वक्त बताएगा। यानी कि कहीं ना कहीं Aishwarya ने इस शो को मना तो नहीं किया, माइट बी पॉसिबल Aishwarya बहुत जल्द bigg boss 17 में कदम रख सकती हैं। इनफैक्ट Aishwarya के साथ साथ Neil Bhatt भी आ सकते हैं नजर। जैसा हम सभी को पता है कि गुम है किसी के प्यार में एक लीप आ चुका है और फाइनली Neil Bhatt और Aishwarya शर्मा सभी हो चुके हैं सीरियल से आउट और अब इनके पास बहुत अच्छा मौका है एज अ star couple दोनों को एक साथ देखने का bigg boss season 17 में। यानी कि हस्बैंड और वाइफ की बॉन्डिंग कैसी है, दोनों के बीच का अमेजिंग रिश्ता कैसा है, ये सभी हमें bigg boss 17 के जरिए देखने को मिल सकता है अगर इन दोनों को ये ऑफर्स मिलते हैं और ये दोनों इस शो को कंफर्म करते हैं। वेल, आप बताएं bigg boss season 17 में Aishwarya शर्मा और Neil Bhatt को एक साथ देखने के लिए कितने हैं आप सभी सुपर एक्साइटेड?